हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग? 10 मिनट रिवीजन सीरीज में आज हम एक चैप्टर पढ़ेंगे जीरो टू एंड, सब कुछ अच्छे से रिवीजन करा दूंगा, तुम्हें सब कुछ याद भी हो जाएगा, इसकी मेरी गारंटी है। चैप्टर का नाम है government budget. Chapter class weightage की बात करें 6 नंबर तक का आएगा और हम आज पूरा रिवीजन करने वाले हैं, ध्यान से एंड तक देखना। सबसे पहले अगर हम बजट की बात करें, बजट जो होता है एक स्टेटमेंट होता है दो चीजों का, एस्टिमेटेड रिसीट और एस्टिमेटेड एक्सपेंडिचर। किसका? गवर्नमेंट का। क्योंकि किसका बजट है? गवर्नमेंट का बजट है। एस्टिमेटेड मतलब अंदाजा लगाना, साल भर में कितनी कमाई हो सकती है, साल भर में कितने खर्चे हो सकते हैं, उसका पूरा ब्यौरा बना के पूरा स्टेटमेंट बनाते हैं, इसको बोलते हैं Government Budget. मैं, आप, हर कोई central government, local government, state government, हर कोई बजट बनाता है। लेकिन अगर ये बजट सेंट्रल गवर्नमेंट बनाती है, इसको बोलते हैं यूनियन बजट, जो फरवरी के पहले तारीख को फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमन द्वारा अनाउंस किया जाता है। अगर मैं बात करूं बजट के ऑब्जेक्टिव की, क्यों बनाया जाता है बजट, तो बजट बनाने के चार ऑब्जेक्टिव है। शॉर्ट में क्लास आपको याद करना, मेरा एम ई आर ए। तो इसका मतलब क्या होता है? M for managing public sector enterprise. हमारी कंट्री में बहुत सारे पब्लिक कंपनीज हैं जो प्रॉफिट मोटिव के लिए काम नहीं करते, सोशल वेलफेयर के लिए काम करते हैं। अगर वो सोशल वेलफेयर के लिए काम कर रहे हैं तो सरकार बजट में उनको फंड एलोकेट करती है, लेकिन अगर वो ऐसा नहीं कर रहे तो सरकार उनका प्राइवेटाइजेशन कर देती है। दूसरा, इकोनॉमिक स्टेबिलिटी, ना इन्फ्लेशन अच्छा है ना डिफ्लेशन अच्छा है, इक्विलिब्रियम में होनी चाहिए इकोनॉमी। तो इन्फ्लेशन डिफ्लेशन को कंट्रोल करने का काम जो है वो बजट के थ्रू किया जाता है। अगर इन्फ्लेशन है तो सरकार टैक्स रेट को बढ़ाती है, अपने खर्चे कम करती है। डिफ्लेशन की सिचुएशन में सरकार टैक्स रेट कम करती है, सब्सिडीज देती है, अपने खर्चों को बढ़ाती है। Redistribution of income and wealth, अमीर गरीब के बीच का फासला बहुत ही प्रॉब्लम क्रिएट करता है, जिसकी वजह से इंडिया में अमीर लोग भी बहुत ज्यादा हैं और गरीब लोग भी बहुत ज्यादा हैं। इनके बीच का फासला कम करने के लिए सरकार क्या करती है, बजट जो टैक्स सिस्टम है उसको प्रोग्रेसिव बनाती है। अमीर लोगों के ऊपर हाई टैक्स लगेगा, जितना ज़्यादा कमाते चले जाओगे उतना ज़्यादा टैक्स बढ़ता चला जाएगा और गरीबों को सब्सिडी मिलेगी, ताकि अमीर की इनकम कम हो जाए, गरीब की इनकम बढ़ जाए और दोनों के बीच में क्लास जो डिफरेंस है वो कम किया जा सके। एलोकेशन ऑफ रिसोर्सेज, बीड़ी सिगरेट तंबाकू बनाने वाली कंपनी पर हैवी टैक्स, और जो कंपनी क्लास खादी बना रही है, फूड आइटम बना रही है, नेसेसरी ड्रग्स बना रही है जो जरूरी है, उन सबके लिए क्लास लो टैक्स। बात करते हैं क्लास बजट के दो कंपोनेंट की। ब्रॉड कंपोनेंट में सबसे पहले बजट रिसीट, साल भर में जितनी भी कमाई होने वाली है कहीं से भी बजट रिसीट, साल भर में जितने भी खर्चे होने वाले हैं किसी भी जगह बजटरी एक्सपेंडिचर। अगर मैं बात करूं बजट रिसीट्स की, उसके दो पार्ट हैं, revenue receipt, capital receipt. Revenue receipt सरकार की ऐसी रिसीट है जिससे सरकार की कोई भी असेट ना ही कम होती है ना ही कोई लायबिलिटी बढ़ती है, फ्री का पैसा सरकार को मिलता है रेवेन्यू रिसीट, जैसे टैक्स। और कैपिटल रिसीट मतलब जिससे कोई ना कोई सरकार की लायबिलिटी या तो बढ़ेगी, फ्री में नहीं मिलेगा, लायबिलिटी बढ़ेगी, और साथ में कोई ना कोई या तो कोई ना कोई लायबिलिटी बढ़ेगी या कोई ना कोई असेट कम होगी, इन दोनों में से कोई ना कोई एक काम होगा, इसको बोलते हैं क्लास कैपिटल रिसीट। अगर मैं रेवेन्यू रिसीट की बात करूं, दो पार्ट में है, टैक्स और नॉन टैक्स। टैक्स कंपोनेंट से मिलने वाला सारा पैसा टैक्स रिसीट है, other than tax non tax receipt है। अगर मैं टैक्स की बात करूं, दो टाइप के टैक्स होते हैं, कौन कौन से? डायरेक्ट टैक्स, इनडायरेक्ट टैक्स। मेरे ऊपर सरकार ने टैक्स लगाया, मैं अपनी जेब से सरकार को टैक्स भरूंगा, ये डायरेक्ट टैक्स है।
सरकार ने मेरे ऊपर लगाया, मैं कस्टमर से वसूल लूंगा, that is called indirect tax, जिसको बोलते हैं GST, goods and services tax. तो डायरेक्ट टैक्स का जो बर्डन है हम किसी के ऊपर शिफ्ट नहीं कर सकते, नॉट शिफ्टेबल। हमारे ऊपर लगा गया इनकम टैक्स है, हम ही देंगे, वेल्थ टैक्स, प्रॉपर्टी टैक्स भैया हम ही देंगे, हम किसी पे शिफ्ट नहीं कर सकते। डायरेक्ट टैक्स का नेचर प्रोग्रेसिव होता है, जितना ज़्यादा कमाते चले जाओगे उतना हाई रेट से टैक्स लगेगा, मतलब ज़्यादा बोझ डालेंगे क्लास अमीरों पे। इनडायरेक्ट टैक्स में बहुत सारी चीज़ें आती हैं क्लास। इनडायरेक्ट टैक्स की अगर हम बात करूँ तो इनडायरेक्ट टैक्स के अंदर क्या क्या आता है क्लास, जैसे डायरेक्ट टैक्स के अंदर आ गया आपका कॉर्पोरेट टैक्स आ गया, custom duty, sorry corporate tax आ गया, इनकम टैक्स आ गया, इसके अलावा क्लास कोई प्रॉपर्टी टैक्स है वो आ गया। लेकिन इनडायरेक्ट टैक्स ये क्लास सारा का सारा नॉन टैक्स है, इसको बोलते हैं नॉन टैक्स, ठीक है, नॉन टैक्स आइटम। अगर हम बात करूँ इनडायरेक्ट टैक्स की, तो इनडायरेक्ट टैक्स के अंदर हमारे ऊपर सरकार ने डाला है टैक्स, हम ग्राहक से वसूल लेंगे, उसको बोलते हैं इनडायरेक्ट टैक्स। उसका बोझ हम ग्राहक पर डाल देते हैं, बर्डन is shiftable. और इनडायरेक्ट टैक्स के एग्जांपल जीएसटी है, कस्टम ड्यूटी है, इसको क्लास बोलते हैं इनडायरेक्ट टैक्स के एग्जाम्पल। इसके अलावा जो नॉन टैक्स आइटम है, इसके अलावा जो नॉन टैक्स है वो है fees, fine, penalty, grant, donation, income from public enterprise, interest जो मिलता है सरकार को लोन पे, वो सारा का सारा सरकार का नॉन टैक्स रिसीट है। अब बात करते हैं कैपिटल रिसीट की। इसके तीन कंपोनेंट होते हैं। सबसे पहला रिकवरी ऑफ लोन। आपने किसी को लोन दिया, वो असेट है, लेकिन जब वो रिकवर हो जाता है तो आपकी असेट कम हो गई, तो recovery of loan capital receipt हो गया। डिसइन्वेस्टमेंट, अगर मैं किसी कंपनी के शेयर्स को खरीद रहा हूं तो वो इन्वेस्टमेंट है, लेकिन मैंने उस कंपनी के थोड़े से हिस्से बेच दिए, सरकार थोड़ा सा इंडियन रेलवे बेच देती है, इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन का हिस्सा बेच देती है, तो उसको बोलते हैं डिसइन्वेस्टमेंट, इन्वेस्टमेंट को तोड़ना। अगर सरकार ने किसी कंपनी में इन्वेस्ट कर रखा है तो वो असेट है, उसको बेचना यानी असेट को कम हो जाना, इसका मतलब है कैपिटल रिसीट है। किसी से उधार लेते हैं तो लायबिलिटी बढ़ जाती है, इसीलिए ये कैपिटल रिसीट है। ये तीनों के तीन, recovery of loan, disinvestment and borrowings, ये तीनों कहलाता है कैपिटल रिसीट्स, और इनसे लायबिलिटी बढ़ती है, नहीं तो कोई ना कोई असेट कम हो जाती है। अगर हम रेवेन्यू रिसीट और कैपिटल रिसीट के डिफरेंस की बात करें, जो कि पेपर में आता ही आता है, बहुत इंपॉर्टेंट है, तो सबसे पहले मीनिंग लिखना है क्लास। ये वो रिसीट है इससे कोई असेट सरकार की ना ही कम होती है, ना ही कोई लायबिलिटी बढ़ती है। कैपिटल रिसीट में कोई ना कोई असेट कम होगी, नहीं तो कोई ना कोई लायबिलिटी बढ़ेगी। बार बार होने वाला है रेकरिंग नेचर, ये कभी कभी होता है, so non recurring nature. Revenue receipt class debt creating नहीं है, कोई कर्जा नहीं बनता इससे। लेकिन अगर हम कैपिटल रिसीट की बात करें, उसमें से तीन में से बोरोइंग जो है वो डेट को क्रिएट करता है। इसके example tax, fees, fine, penalty, recovery of loan, disinvestment and borrowing. और revenue receipt plus capital receipt जोड़ के, जोड़ के आता है टोटल रिसीट। एक्सपेंडिचर की बात करें, दो तरह के खर्चे हैं, revenue expenditure, capital expenditure. Budget expenditure में रेवेन्यू एक्सपेंडिचर जो है, इससे कोई ना कोई सरकार की असेट, सॉरी, इससे कोई भी सरकार की ना ही असेट बढ़ती है, ना ही लायबिलिटी कम होती है। सरकार का फ्री फंड का खर्चा, जिससे सरकार का कोई असेट नहीं बढ़ेगा, ना ही कोई लायबिलिटी कम होगा। कैपिटल एक्सपेंडिचर की बात करें, सरकार की कोई ना कोई ऐसा खर्चा जिससे कोई ना कोई घर में असेट आएगा, देश में असेट आएगा, नहीं तो कोई ना कोई लायबिलिटी कम हो जाएगा। एग्जाम्पल की बात करूं, इंटरेस्ट पे करना, सब्सिडीज देना, ये सब, अ, सर जो गवर्नमेंट एम्प्लॉयज है उन पे खर्च करना, उनकी सैलरी देना, और ये सारे खर्चे क्या है, क्लास डिफेंस पे खर्च करना, सब रेवेन्यू एक्सपेंडिचर है। सरकार बहुत सारी योजनाएं चलाती है, जैसे मान लो गैस सिलेंडर देने का योजना, उज्ज्वला योजना था, इसके अलावा फ्री में राशन बांटना या कोविड वैक्सीन लगाना, ये सब योजना जो चलती है सरकार के रेवेन्यू एक्सपेंडिचर है, सब्सिडी वगैरह देना। लेकिन अगर सरकार ने बाहर कंपनी से कोई सुपर कंप्यूटर खरीद लिया, कोई जेट प्लेन खरीद लिया, कोई सड़क बना दिया, स्कूल हॉस्पिटल बिल्डिंग बना दिया, कहीं इन्वेस्ट कर दिया, ये सब क्या है क्लास आपका कैपिटल एक्सपेंडिचर।
डिफरेंस की बात करें, ये वही मीनिंग को बताता है क्लास, जहां पे सरकार की ना ही कोई असेट बढ़ती है ना ही कोई लायबिलिटी कम होती है। फ्री फंड का मतलब सरकार खर्चा तो हो गया, फ्री फंड खर्चा है, ना कुछ आया ना कोई लायबिलिटी कम हुई, लेकिन इसमें सरकार की कोई ना कोई लायबिलिटी कम हो जाती है, नहीं तो कुछ ना कुछ सरकार के पास आ जाता है। ये रेकरिंग है, ये नॉन रेकरिंग है। ये जो खर्चा होता है क्लास, ये देश को चलाने के लिए खर्चा किया जाता है, लेकिन ये खर्चा होता है क्लास एसेट्स को बढ़ाने के लिए, देश के एसेट्स को बढ़ाने के लिए। एग्जाम्पल है interest subsidy, expense on collection of taxes, tax collection का पैसा, डोनेशन, पेंशन, चैरिटी, सब खर्चा रेवेन्यू। लेकिन अगर मशीन खरीदा, स्कूल बनवाया, हॉस्पिटल बनवाया, इन्वेस्टमेंट किया, किसी को लोन रीपे कर दिया, लोन आपने लिया हुआ था आपने उसको रीपे वापस कर दिया, इससे भी लायबिलिटी कम हो जाती है, इसे बोलते हैं कैपिटल एक्सपेंडिचर। और दोनों एक्सपेंडिचर को जोड़ेंगे तो आएगा टोटल एक्सपेंडिचर। बजट तीन टाइप का होता है बेसिकली गवर्नमेंट बजट। सबसे पहला बैलेंस बजट, जहां पे टोटल एक्सपेंडिचर टोटल रिसीट दोनों बराबर होते हैं, उसे बोलते हैं बैलेंस बजट। सरप्लस बजट जहां रिसीट्स ज्यादा एक्सपेंडिचर कम। डेफिसिट बजट जहां पे एक्सपेंडिचर ज्यादा रिसीट्स कम। इंडिया में डेफिसिट बजट होता है, खर्चे सरकार के ज्यादा हैं कमाई कम है। अगर कंट्री में इन्फ्लेशन है, अगर कंट्री में इन्फ्लेशन है सरकार बनाएगी सरप्लस बजट। अगर कंट्री कंट्री में डिफ्लेशन है तो सरकार बनाएगी डेफिसिट बजट, ये ध्यान रखना। अगर मैं बात करूं डेफिसिट की तो वो भी तीन अलग-अलग कैटेगरी में है। सबसे पहले अगर मैं बात करूं डेफिसिट की, वो होता क्या है, total expenditure minus total receipt, उसको बोलते हैं बजट डेफिसिट। अब ये तीन टाइप के हैं, रेवेन्यू डेफिसिट, फिस्कल डेफिसिट और प्राइमरी डेफिसिट। रेवेन्यू डेफिसिट क्या होता है, revenue expenditure minus revenue receipt. अगर मैं रेवेन्यू एक्सपेंडिचर में से रेवेन्यू रिसीट घटा दूंगा तो जो आएगा वो होगा रेवेन्यू डेफिसिट। इसका इंप्लीकेशन क्या है, हायर रेवेन्यू डेफिसिट सरकार को ये वार्निंग सिग्नल देता है कि या तो अपने खर्चे कम कर लो या तो अपनी कमाई बढ़ा लो। इंडिया गरीब कंट्री है, कमाई बढ़ा नहीं सकते, खर्चे कम कर नहीं सकते, देश अभी बन रहा है, तो सरकार इस सिचुएशन से बाहर निकलने के लिए क्या करती है क्लास, या तो लोन लेगी या क्लास सरकार अपने एसेट्स को बेचेगी। एसेट बेचते हैं, डिसइन्वेस्टमेंट, सरकार की एसेट्स कम हो जाएगी, लोन लेने से लायबिलिटी सरकार की बढ़ जाएगी। इसको बोलते हैं implications of revenue deficit. Fiscal deficit, इसका मतलब बोरोइंग बाय द गवर्नमेंट, सरकार ने कितना उधार लिया है। वैसे फॉर्मूला होता है इसका total expenditure minus total receipt, लेकिन टोटल रिसीट में एक चीज को छोड़ देना, बोरोइंग से आ जाएगा फिस्कल डेफिसिट। इसका इंप्लीकेशन क्या है, ज्यादा फिस्कल डेफिसिट अगर है, आपने ज्यादा उधार अगर लिया है तो तुम्हारे ऊपर लोन का जो बर्डन है ना वो बढ़ जाएगा, इन्फ्लेशन बढ़ेगी, देश के अंदर महंगाई बढ़ेगी, पैसा लेकर अल्टीमेटली आप देश के अंदर खर्च करोगे, फॉरेन डिपेंडेंसी बढ़ जाएगी, आप किसी दूसरी कंट्री पर डिपेंड हो जाओगे जिनसे आप लोन ले रहे हो। आपकी फ्यूचर जनरेशन, जो अगली सरकार आएगी उसके ऊपर भी टेंशन रहेगा, भैया लोन लौटाना है। इवन फिस्कल डेफिसिट अगर बढ़ेगा तो रेवेन्यू डेफिसिट बढ़ेगा, क्योंकि फिस्कल डेफिसिट बढ़ेगा तो इंटरेस्ट बढ़ेगा, लोन बढ़ेगा इंटरेस्ट बढ़ेगा, अगर इंटरेस्ट बढ़ेगा तो रेवेन्यू एक्सपेंडिचर बढ़ेगा, रेवेन्यू एक्सपेंडिचर अगर बढ़ता है तो रेवेन्यू डेफिसिट भी बढ़ेगा, इसे डेट ट्रैप बोलते हैं। नेक्स्ट है प्राइमरी डेफिसिट। फिस्कल डेफिसिट में से इंटरेस्ट हटा दो, प्राइमरी डेफिसिट, यानी कि अगर मैं बोलूं प्राइमरी डेफिसिट निकालो तो मैं फिस्कल डेफिसिट निकालना पड़ेगा, उसमें से इंटरेस्ट पेमेंट हटा देना, आपका प्राइमरी डेफिसिट आ जाएगा, यानी कि primary deficit is equal to fiscal deficit less interest payment, ये आएगा प्राइमरी डेफिसिट। तो ये तीनों डेफिसिट आपको अच्छे से लर्न करना है।
नेक्स्ट अगर हम बात करें सारे फॉर्मूले इस पूरे चैप्टर में एक न्यूमेरिकली पूछा जा सकता है, तो जो जो फॉर्मूले हैं सारे रिवीजन कर लेते हैं फटाफट। तो सबसे पहला अगर मैं बात करूं फॉर्मूले का, total receipt equal to revenue receipt plus capital receipt, revenue receipt equal to tax receipt plus non tax receipt, tax receipt equal to direct tax plus indirect tax. इनकी पहचान भी आना चाहिए आपको, कौन सा डायरेक्ट टैक्स है कौन सा इनडायरेक्ट टैक्स है। Capital receipt equal to recovery of loan, disinvestment and borrowings. Total expenditure is equal to revenue expenditure plus capital expenditure. Revenue deficit is equal to revenue expenditure minus revenue receipt. Fiscal deficit को बोरोइंग्स बोलते हैं, इसका formula total receipt total receipt minus revenue expenditure minus capital receipt excluding borrowing, या total receipt minus total expenditure excluding borrowings. एक और फॉर्मूला भी है फिस्कल डेफिसिट का, budgetary deficit plus borrowings and other liability. Primary deficit का फॉर्मूला क्या है, fiscal deficit minus interest payment, और बजटरी डेफिसिट का फॉर्मूला क्या होता है, total expenditure minus total receipt. उम्मीद है सारे फॉर्मूले अच्छे से लर्न हो गया होगा। एंड इसके साथ हमारा बजट का पूरा विद इन टेन मिनट्स हमने कंप्लीट रिवीजन कर लिया है। उम्मीद है वीडियो अच्छी लगी होगी, पसंद आएगा। लाइक करके शेयर करना, अपने सारे क्लासमेट दोस्तों तक पहुंचाओ। मैं और ही क्वालिटी कंटेंट लेके आऊंगा। इस बार तुम्हारा बोर्ड एग्जामिनेशन बहुत अच्छा निकालना है क्लास, ये मेरी जिम्मेदारी है। प्लीज सपोर्ट करो, शेयर करो। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।